Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज देखिए हम एक सीधी पट्टी बनाएंगे और एक इस तरह की पट्टी बनाएंगे। इन्हीं दो पट्टी की हेल्प से हम कान्हा की monkey cap बनाने वाले हैं। ये रहा measurement chart सभी साइज के लिए। तो चलिए इसे मैं सिल लेती हूँ, फिर पहना के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे कैप जो है वो सिल दी है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से ये सिल जाती है और आप फिटिंग देखें कितनी अच्छी आई है कान्हा को। ऐसे ही आप किसी भी साइज में बनाएंगे, जिस भी साइज में बना रहे होंगे सभी साइज में फिट आ जाएगा। ये देखिए बहुत खूबसूरत लगता है। आप एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाएं और अपने कान्हा को पहनाएं। अभी मैंने इसे चार नंबर को पहनाया और चार नंबर की ही मेज़रमेंट भी है जो मैंने आपके साथ शेयर की है, बट पाँच नंबर को भी पहना के दिखा देती हूँ कि किस तरह से आ रहा है। आप देख सकते हैं कि ये पाँच नंबर को भी आ जाएगा, ये ऐसे करके। बट measurement chart मैंने शेयर किया, आप उससे देख के बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये ऊन लिया हुआ है। ये जो ऊन आता है बहुत पतला आता है, मैं इसे डबल करके यूज़ करती हूँ। ये कढ़ाई करने के लिए आता है। ये देखिए डबल करने के बाद हमारे ये नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। इसमें बिल्कुल भी रेसी नहीं आता, इसलिए मैं इसका यूज़ करती हूँ। साथ में मैंने सिलाई ली है दस नंबर की। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें बाईस फंदे से स्टार्टिंग करनी है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे रखना है और फंदे को डालना है। हमने एक फंदा डाला, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से हम बाईस फंदे डालेंगे। चलिए डालती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपने बाईस फंदे डाल दिए हैं। अब हम इसे नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई को लगाया और हम इसे ऐसे उल्टा उल्टा बुनेंगे। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे जो ऊन हमारा छोटा वाला है इसे हम इसी में फंसाते चले जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमें ऐसे दबाते चले जाना है। अगर आप इसे बहुत पास से कट कर देंगे तो आपकी बुनाई जो है वो खुल जाएगी, तो इस चीज़ का हमें ध्यान देना है। चलिए मैं इसी तरह से यहाँ पे इसे उल्टा उल्टा बुनती हूँ। हमें पहली सिलाई इस तरह से बुनती हूँ, फिर दूसरी सिलाई मैं आपको दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने पहली सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी है। हम अपनी दूसरी सिलाई भी उल्टी उल्टी ही बुनेंगे। हमें अपनी सारी सिलाइयाँ उल्टी उल्टी ही बुननी है इस तरह से। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे उल्टा उल्टा बुन के लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे बुन दिया है। टोटल बारह सिलाइयाँ मैंने उल्टी उल्टी बुनी है। अब हम इसे घटा देंगे। देखिए दो फंदा एक साथ लीजिए और बुन दीजिए। फिर इस फंदे को भी अपनी इसी सिलाई में लेंगे, इसके साथ एक और फंदा लेंगे और बुन देंगे। फिर वही चीज़ करनी है, ये इस तरह से। ऐसे करके हमें यहाँ पे अपने सभी फंदों को घटा देना है। चलिए घटा देती हूँ। लास्ट में जब एक फंदा बचेगा तो आपको नॉट डालना बताऊंगी। ये देखिए अब हमारे पास यहाँ पे एक फंदा बच रहा है, तो हम इसे ऐसे लंबा करेंगे और इसके बीच से ऊन को निकाल के कट कर देंगे। बस हमारी नॉट आ गई, ये इस तरह से। ये देखिए ये हमारा एक पीस रेडी हो गया है।
अब देखिए ये पट्टी मैंने बनाई है चार नंबर के कान्हा के लिए, तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, बाईस फंदे डाल के और इसे बारह सिलाइयाँ बुन दिया है। अब मैं आपको सभी साइज में बताती हूँ मेजरमेंट। सबसे पहले फंदे देखिए, तो जीरो साइज़ में आपको बारह फंदे डालने हैं, एक नंबर में सोलह, दो नंबर में अट्ठारह, तीन नंबर में बीस, चार नंबर में बाईस, पाँच नंबर में पच्चीस, छः नंबर में अट्ठाईस, सात नंबर में बत्तीस, आठ नंबर में छत्तीस, नौ नंबर में चालीस और दस नंबर में पैंतालीस फंदे डालेंगे। कितनी सिलाइयाँ बुननी है तो देखिए जीरो साइज़ में चार, एक नंबर में छः, दो नंबर में आठ, तीन नंबर में दस, चार नंबर में बारह, पाँच नंबर में चौदह, छः नंबर में सोलह, सात नंबर में अट्ठारह, आठ नंबर में बाईस, नौ नंबर में छब्बीस और दस नंबर में अट्ठाईस सिलाइयाँ बुन के घटा देंगे तो हमें इस तरह की पट्टी मिल जाएगी। अब हमें अपनी इसके नीचे वाली पट्टी के लिए फंदे डालने हैं। देखिए मैं चार नंबर के लिए यहाँ अठहत्तर फंदे डाल रही हूँ। जीरो साइज़ में आप बयालीस फंदे डाल लीजिए, एक नंबर में चौवन, दो नंबर में साठ, तीन नंबर में बहत्तर, चार नंबर में अठहत्तर, पाँच नंबर में नब्बे, छः नंबर में छियानवे, सात नंबर में एक सौ आठ, आठ नंबर में एक सौ चौदह, नौ नंबर में एक सौ छब्बीस और दस नंबर में एक सौ बत्तीस। तो चलिए मैं यहाँ पे सेवेंटी एट फंदे डालती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे अठहत्तर फंदे डाल के इसे एक सिलाई उल्टा उल्टा बुन दिया है। आप देखें जीरो से लेके आपको छः नंबर तक के कान्हा में सिर्फ एक सिलाई उल्टी उल्टी बुननी है। सात, आठ, नौ और दस नंबर में आप तीन सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुनेंगे। अब हमें क्या करना है, इसे घटा के कम कर लेना है। कैसे घटाएंगे, किसी भी साइज में आप बना रहे हो, एक, दो और तीन, तीन फंदा हम एक साथ लेंगे और बुन देंगे ये इस तरह से। ये देखिए फिर हम तीन फंदा एक साथ लेंगे और बुन देंगे, मीन्स हम तीन का एक फंदा बना रहे हैं। तो चलिए मैं इसी तरह से ये पूरी सिलाई बुनती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे घटा दिया। घटाने के बाद मैंने यहाँ पे एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी है। आपको भी सभी साइड पे घटाने के बाद एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन देनी है। घटाने के बाद आपके पास यहाँ पे कितने फंदे होंगे ये भी मैं बता देती हूँ। देखिए मेरे पास यहाँ पे छब्बीस फंदे बच गए हैं घटाने के बाद। जीरो साइज़ में आपके पास चौदह फंदे बचेंगे, एक नंबर में अट्ठारह, दो नंबर में बीस, तीन नंबर में चौबीस, चार नंबर में छब्बीस, पाँच नंबर में तीस, छः नंबर में बत्तीस, सात नंबर में छत्तीस, आठ नंबर में अड़तीस, नौ नंबर में बयालीस और दस नंबर में चौवालीस फंदे आपके बचेंगे। अब इन फंदों को हमें कैसे डिवाइड करना है, ये देखिए चार नंबर में मैं नौ फंदे को बुनूंगी, बीच का आठ घटाऊंगी और फिर नौ बुनूंगी। चलिए करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाई, नौ फंदे बुनने हैं। एक फंदा बुना, दो फंदा, तीन फंदा, चार फंदा, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदा बुन दिया है। एक बार गिन लेते हैं। देखिए दो दो चार, दो छः, दो आठ, एक नौ। नौ बुना है, बीच का आठ घटाना है। तो देखिए इस तरह से एक फंदा दो दो फंदा एक साथ लिया, हम एक बार बुनेंगे तो एक फंदा घटेगा। अब देखिए इस फंदे को इसी सिलाई में लेंगे, ये हमने फिर से दोबारा बुना, दो फंदा घट गया। ये हमने तीसरी बार बुना, तीन फंदा घटा। ये हमने चौथी बार बुना, चार फंदा घटा। ये देखिए इस तरह से खींच के आपको घटाना है। ये हमने पांचवी बार बुना, पांच फंदा घटा। छठी बार बुना, छः फंदा घट गया। सातवीं बार बुना सात, और ये आठवीं बार बुन दिया, आठ फंदा घट गया। अब देखिए एक फंदा यहाँ पे है और आठ यहाँ पे रहेगा हमारा, दो दो चार दो छः दो आठ, टोटल नौ फंदे। तो देखिए हम इस तरह से बुन देंगे। बुनने के बाद आपके पास दोनों साइड बराबर फंदे बचेंगे। बीच में आप थोड़ा सा टाइट टाइट ही घटाइएगा, हल्का सा खींच के, तभी इसका जो लुक है वो अच्छे से आएगा। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको बता रही हूँ गाइस, वो भी सिलाई की हेल्प से आप इसे किसी भी साइज में बना सकते हैं। ये देखिए अभी हमारे पास इस तरह से ये आया है। इधर भी नौ फंदा, इधर भी नौ फंदा और बीच का हमने घटा दिया। सभी साइज में बता देती हूँ कि कैसे करना है। ये देखिए जीरो साइज में आप पाँच फंदा बुनेंगे, बीच का चार घटेगा, फिर पाँच बुनना है। एक नंबर में छः फंदा बुनेंगे, बीच का छः घटेगा, फिर छः बुनना है। दो नंबर में हम सात फंदा बुनेंगे, बीच का छः घटेगा, फिर सात बुनना है। तीन नंबर में आठ फंदा बुनेंगे, बीच का आठ घटेगा, फिर आठ बुनेंगे। चार नंबर में नौ फंदा बुनेंगे, बीच का आठ घटेगा, फिर नौ बुनेंगे, जैसा कि हमने यहाँ पे किया है। पाँच नंबर में दस फंदा घटेगा, सॉरी दस फंदा बुनेगा, बीच का दस घटेगा, फिर दस बुनेंगे। एक नंबर में ग्यारह फंदा बुनेगा, बीच का दस घटेगा, फिर ग्यारह बुनेंगे, बीच वाले ही हमारे फंदे घटेंगे। सात नंबर में बारह फंदा हमारा बुनेगा, बीच का बारह घटेगा, फिर बारह बुनेंगे। आठ नंबर में तेरह फंदा हमारा बुनेगा, बीच का बारह घटेगा, फिर तेरह बुनेंगे। नौ नंबर में हमारा चौदह फंदा बुनेगा, बीच का चौदह घटेगा, फिर चौदह बुनेंगे। दस नंबर में हमारा पंद्रह फंदा बुनेगा, बीच का चौदह घटेगा और फिर हम पंद्रह बुनेंगे। अब देखिए आगे का बुनने से पहले मैंने अपने ऊन को दो भाग में बांट लिया है, थोड़ा सा इधर भी निकाल लिया है, जिसे हम अपना दोनों साइड का एक साथ ही बुन लें। तो चलिए बुन के दिखाती हूँ, बहुत इजी है। ये हम यहाँ पे अपने ऊन को लगाएंगे। ये देखें आपको इसी तरह से इसे बुनना है, ये ऐसे करके, और यहाँ पे इसे हम कट कर देते हैं। हम यहीं पे दबाते चलेंगे। हमें अपना अब ऊपर सिर्फ एक ही कलर से बुनना है। ये देखें ये इस तरह से दबा दिया जाता है।
ये देखिए, लगभग मैंने एक साइड का अपना नौ फंदा बुन दिया है। अब इसी तरह से हम अपना दूसरा वाला गोला लगा लेंगे दूसरे साइड का नौ फंदा बुनने के लिए। अभी हमारी पहली सिलाई बुन रही है, इसे हमें बुन के लंबा करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे बुन दिया है। जो हमने किनारे किनारे से अपने फंदे छोड़े थे, इसे मैंने यहाँ पे नौ नौ सिलाइयाँ दोनों साइड से बुन दी है। सभी साइड में बता देती हूँ कि कितनी सिलाइयाँ बुननी है। आप देखें, जीरो साइज़ में आप पाँच सिलाई बुनेंगे, एक नंबर में छः, दो नंबर में सात, तीन नंबर में आठ, चार नंबर में नौ, पाँच नंबर में दस, छः नंबर में ग्यारह, सात नंबर में बारह, आठ नंबर में चौदह, नौ नंबर में सोलह और दस नंबर में आपको अठारह सिलाई बुननी है। आप measurement chart का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये हमने जो पिंक वाली सीधी वाली पट्टी बनाई है, ये वाली इसका है फंदे और कितनी सिलाइयाँ बुननी है वो है। उसके बाद हमने जो अपनी ब्लू कलर से बुनाई की है, वहाँ पे ये ज़्यादा फंदे हमने जो डाले थे वो है। उसके बाद घटने के बाद जो हमारे फंदे आ गए हैं ये वाली वो है। और हमें कैसे कैसे डिवाइड करना है ये है वो। और लास्ट में हमने जो ये छोटी सा छोटा सा बुना है, ये हमारी उसकी मेज़रमेंट है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जब भी measurement chart का स्क्रीनशॉट लें तो वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा सा हाई कर लें, जिससे सारे डिजिट आपको क्लियर दिखाई दे। काफ़ी मेहनत लगती है गाइस measurement chart बनाने में। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा। इस टाइम अगर मैं आपको टाइम बताऊँ तो दो बज के बीस मिनट हो रहे हैं रात के। तो काफ़ी टफ हो जाता है वीडियो बनाना। और आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर, क्योंकि न्यू ईयर स्टार्ट हो गया है। चलिए अब मैं आपको इसे सिलना बताती हूँ। अब देखिए गाइस हमारे पीसेस तो रेडी हो गए हैं दोनों। चलिए हम इसे स्टिच कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऊन डाल लिया है सुई में। सबसे पहले हम इसे सिलेंगे। इसे कैसे सिलना है ये देखिए, ये इस तरह से हम एक दूसरे के ऊपर चढ़ाएंगे। ये इस तरह से जैसे वी शेप होता है कुछ वैसे सा चढ़ा के हमें इसे सिलना है। ये ऐसे बहुत इजी है, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आसानी से आप इसे बना सकते हैं और बहुत खूबसूरत लगता है। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और आजकल थोड़ा बुनने वाला जो होता है वो लंबा हो जाता है प्रोसेस, टाइम लगता है। खुद ही वीडियो बनाना, एडिट करना, अपलोड करना, सब कुछ खुद करना होता है। ये देखें, ये जो है इतना हमारा रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, अपना ये वाला पीस जो है वो सिलना है। कैसे सिलेंगे, सबसे पहले तो इस तरह से इन दोनों को आपस में सिलेंगे, यहाँ से यहाँ तक। तो चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे इन दोनों को रख के सिल दिया है। अगर हम इसे सीधा करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह का हमें पीस मिलेगा। यहाँ पे हमें ऊपर की साइड देखिए ये इस तरह से सीधा सा मिल रहा है, तो यही जो सीधा मिल रहा है उसे ही हम यहाँ पे सिलेंगे। तो ये जो हमने ऊपर की कैप रेडी की है इसे यहाँ पे रखना है और रख के हम सिल देंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको खींचना नहीं है, ये जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा आ रहा है वो यहाँ ऐसे मुड़ के लगेगा। इधर इधर से भी देखिए जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा आ रहा है यहाँ पे आगे की साइड मुड़ के लगेगा। तो किसी भी एक साइड से आप अपनी सिलाई शुरू कर सकते हैं। देखिए ये जो मुड़ के लगने वाला है मैं यहीं से इसकी सिलाई जो है वो स्टार्ट कर दूँगी। बस यही वाली सिलाई हम कर देंगे तो हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। इस तरह से हमें सिलना है, कहीं कुछ भी आपको खींचना नहीं है, नॉर्मल इस तरह से सिलते चल जाइए। ये नहीं कि आपको पीछे वाला अपना पल्ला बड़ा लग रहा है तो आगे वाले को खींच के उसके इतना लंबा कर दीजिए, नहीं, ये चीज़ आपको नहीं करनी है, चाहे आप किसी भी साइज में बना रहे हो। अगर ये चीज़ आप करेंगे तो फिर ये कैप आपकी आएगी नहीं सही से। ये हम इस तरह से मोड़ के सिलते हैं, ये यहाँ पे ऐसे करके। तो चलिए इसे मैं पूरा सिल के नॉट लगा के कट करती हूँ, फिर आपको पहना के दिखाऊंगी, क्योंकि इसके बाद ये हमारा रेडी हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हमारी कैप जो है वो रेडी हो गई है, एकदम डिफरेंट स्टाइल से बनाई है और आप फिटिंग देखिए कितनी अच्छी आ रही है इसकी। ये इस तरह से आप देखें कितने अच्छे से फिट आ रहा है, कहीं से भी कान्हा जी को प्रॉब्लम नहीं होगी कि कहीं से भी आँख पे चढ़ रहा है या फिर कहीं से प्रॉब्लम कर रहा है। बहुत अच्छे से फिट आ गया और ठंड भी नहीं लगेगी। अब नीचे आप कुछ भी पहना सकते हैं, पीछे से भी उतने ही अच्छे से फिट है। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक किया करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।